आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Bihar के गवर्नमेंट Medical College का all India cut off rank के बारे में और साथ ही साथ मार्क्स पे डिस्कस करेंगे। साथ ही साथ हम लोग सीट्स के बारे में जानेंगे और उसके बाद फ़ीस के बारे में देखेंगे। हेलो फ्रेंड्स, मैं Afsana and welcome to my channel theaidoflearning। आज हम लोग बात करने वाले हैं government medical for MBBS in Bihar. आज की वीडियो अगर आपको पसंद आ जाए तो ज़रूर लाइक कर दीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा। साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा ताकि मेरी नई वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे एम्स पटना की। तो एम्स पटना में जो टोटल सीट है वो 125 है। ये टोटल सीट जो है वो ऑल इंडिया से ही मिलता है। फ़ीस के बारे में बात करें तो फ़ीस इसका सबको पता ही है कि टोटल फ़ीस 5856 रुपीज़ लगता है और साथ ही साथ मेस फ़ीस जो लगता है वो साथ में एडमिशन के टाइम में ही लगता है 8200 रुपीज़। और ये जो है वो टू मंथ्स का मेस फ़ीस होता है और हॉस्टल फ़ीस 5000 में ही इंक्लूडेड होता है। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं all India cut off rank की। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो जनरल का जो कट ऑफ रहा है वो 1944 रहा है, 676 मार्क्स पे लास्ट सिलेक्शन हुआ है और ये राउंड थ्री में है। उसके बाद ओबीसी में 2308, 675 मार्क्स पे सिलेक्शन हुआ ओबीसी का और ये भी राउंड थ्री में लास्ट सिलेक्शन हुआ है। ईडब्ल्यूएस में 2826 पे लास्ट सिलेक्शन हुआ, 670 मार्क्स और राउंड थ्री में ये भी रहा है। और उसके बाद एससी में देखिएगा तो 18,327 पे लास्ट सिलेक्शन हुआ 620 मार्क्स पे और यहाँ पे राउंड टू में हुआ है ये लास्ट। और एसटी में 39,688, 583। वैसे तो राउंड वन में भी मिला है यहाँ पे सीट, लेकिन इससे कट ऑफ कम था, ठीक है। तो मैंने जो सबसे हाईएस्ट कट ऑफ है वो मैंने यहाँ पे शो किया है और ये राउंड वन का कट ऑफ है। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं A N M M C H गया और यहाँ पर अगर हम लोग सीट देखें तो सीट टोटल है यहाँ पे 120। 120 में टोटल सीट ऑल इंडिया से नहीं मिलता है, ये इसमें जो है वो 15% सिर्फ ऑल इंडिया से मिलेगा, बाकी जो 85% है वो स्टेट से मिलेगा। यहाँ पे फ़ीस अगर हम लोग देखें तो फ़ीस स्ट्रक्चर कुछ इस तरह से है। टोटल साढ़े चार साल का जो फ़ीस है वो 27,000 लगता है कॉलेज फ़ीस। उसके अलावा यहाँ पे अगर हम लोग फर्स्ट ईयर का देखें तो एडमिशन के टाइम में जो फ़ीस लगती है, एडमिशन फ़ीस हंड्रेड रुपीज़ लगता है। उसके बाद ट्यूशन फ़ीस है सिक्स थाउजेंड रुपीज़ लगता है पर एनम। और उसके अलावा कॉलेज एक्टिविटी फ़ीस है fourteen hundred rupees. Total fees nine thousand seven hundred rupees एक कॉलेज का फ़ीस हो गया। उसके अलावा हॉस्टल फ़ीस अगर हम लोग देखें तो सिक्स थाउजेंड पर ईयर लगता है। इसमें जो है वो मेस फ़ीस इंक्लूडेड नहीं है, मेस फ़ीस फोर थाउजेंड रुपीज़ लगेगा पर मंथ। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं all India cut off rank की। तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें जनरल का तो 13,464 पे लास्ट सिलेक्शन हुआ 631 मार्क्स पे और ये राउंड थ्री का कट ऑफ है। ओबीसी में 19,840, 617 मार्क्स पे राउंड फोर में लास्ट सिलेक्शन हुआ। ईडब्ल्यूएस का Fifteen thousand four hundred eighty seven six twenty six marks और ये राउंड थ्री का सिलेक्शन है। एससी का one lakh twenty two thousand nine hundred seventy three four eighty six marks पे राउंड फोर में हुआ। एसटी में one lakh fifty nine thousand six hundred fifty nine four fifty three marks और ये भी राउंड फोर का ही है। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं E S I C medical college Bettiah. यहाँ पे जो टोटल सीट है वो हंड्रेड है। तो हंड्रेड में मैं बता दूँ, हंड्रेड में फिफ्टीन परसेंट एम्प्लॉय स्टेट के लिए है, फिफ्टीन परसेंट ऑल इंडिया के लिए है, बाकी जितना बचा वो सारा जो है वो यानी seventy percent, thirty percent reserve हो गया है, सेवेंटी परसेंट में स्टेट कोटा से मिलेगा। इसमें अगर हम लोग फ़ीस की बात करते हैं तो यहाँ का फ़ीस जो है ना और सब कॉलेजेस से डिफरेंट है। ट्यूशन फ़ीस वन लाख रुपीज़ लगता है, लेकिन जो रिज़र्व कैटेगरीज़ हैं उनको स्कॉलरशिप वगैरह मिलता है तो ये मैनेज हो जाता है। उसके अलावा कॉशन मनी है फाइव थाउजेंड रुपीज़ जो कि रिफंडेबल होता है। हॉस्टल फ़ीस टेन थाउजेंड रुपीज़ लगेगा और उसके अलावा और फीस है हॉस्टल सिक्योरिटी जो कि रिफंडेबल होता है टेन थाउजेंड रुपीज़ और student welfare fund five thousand rupees लगता है। All India cut off rank और मार्क्स देखें तो यहाँ पर जनरल का जो लास्ट कट ऑफ रैंक रहा है ट्वेल्व थाउजेंड नाइन्टी एट और मार्क्स है सिक्स थर्टी फाइव। राउंड थ्री में ये लास्ट सिलेक्शन हुआ है। ओबीसी में thirteen thousand three hundred forty six seventeen marks पे राउंड फोर में सिलेक्शन हुआ है। E W S sixteen thousand one hundred sixty six twenty five six twenty five marks पे राउंड थ्री में सिलेक्शन हुआ है। एस सी में ninety nine thousand eight hundred forty eight five hundred nine marks पे लास्ट सिलेक्शन राउंड थ्री में हुआ है और एस टी का one lakh fifteen thousand six hundred fifty one four ninety three marks पे लास्ट सिलेक्शन राउंड वन में हुआ है। ठीक है, तो राउंड वन में ही एस टी में फाइनल हो गया था। नेक्स्ट है दरभंगा Medical College लहरीसराय। तो दरभंगा में जो टोटल सीट है वन ट्वेंटी है, जिसमें फिफ्टीन परसेंट जो है ऑल इंडिया के लिए, बाकी एटी फाइव परसेंट स्टेट कोटा के लिए। दरभंगा का अगर फीस देखें तो फीस कुछ इस तरह का है। एडमिशन फ़ीस थाउजेंड रुपीज़ लगता है, यहाँ थोड़ा सा डिफरेंट है। और tuition fees nine thousand per year लगता है और उसके अलावा hostel fees twelve thousand per year लगेगा। और कॉशन मनी यहाँ पे जो लगता है जो कि रिफंडेबल होता है टेन थाउजेंड रुपीज़ लगता है। साथ ही साथ अदर फीस जो लगता है वो फाइव हंड्रेड, ये एक्चुअली मैगजीन का फ़ीस होता है, पर ईयर लगता है फाइव हंड्रेड रुपीज़। और अदर फीस जो कि वन टाइम के लिए लगता है, यानी फर्स्ट ईयर में सिर्फ एडमिशन टाइम में लगेगा सेवन थाउजेंड वन हंड्रेड रुपीज़। इसके अलावा इलेक्ट्रिसिटी फ़ीस पर ईयर लगता है ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज़। यहाँ के अगर हम लोग कट ऑफ रैंक के बारे में बात करते हैं तो जनरल का जो कट ऑफ रहा है ten thousand five hundred thirty four, last cut off रहा सिक्स थर्टी एट मार्क्स पे और ये जो है वो राउंड थ्री में सिलेक्शन हुआ है। ओबीसी में लास्ट सिलेक्शन fifteen thousand four hundred eight पे हुआ सिक्स ट्वेंटी सिक्स मार्क्स और राउंड फोर में ये लास्ट सिलेक्शन हुआ है। ई डब्ल्यू एस का nine thousand five hundred ninety three six forty one marks, ये राउंड टू का है। एस सी का one lakh twenty five thousand four hundred twelve four eighty four marks, ये राउंड सिक्स का है, यानी कि जो स्पेशल राउंड जो है, स्पेशल स्ट्रे राउंड जो सबसे लास्ट में हुआ वो ये है। ठीक है, एक सीट से बची थी एससी की तो वो राउंड सिक्स में मिला है।
लास्ट है एसटी का one lakh nineteen thousand four hundred seventy और ये फोर एटी नाइन मार्क्स पे हुआ है सिलेक्शन राउंड थ्री में। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं बी I am S Pawapuri. तो यहाँ पे टोटल सीट जो है वन ट्वेंटी है। उसके अलावा फ़ीस की बात करें तो फ़ीस यहाँ पे एडमिशन फ़ीस अगेन सेम उसी की तरह रहेगा। दरभंगा Medical College की तरह भी यहाँ पे सेम फ़ीस लगता है। एडमिशन फ़ीस थाउजेंड रुपीज़ है, ट्यूशन फ़ीस है नाइन थाउजेंड पर ईयर। उसके अलावा हॉस्टल फ़ीस है twelve thousand per year, caution money लगता है टेन थाउजेंड रुपीज़। उसके अलावा अदर फीस लगता है five hundred rupees, that is magazine fees, और अदर फ़ीस जो कि वन टाइम के लिए लगता है सेवेंटी वन हंड्रेड रुपीज़। साथ ही साथ इलेक्ट्रिसिटी फ़ीस भी लगता है जो कि है twelve hundred rupees per year. उसके अलावा यहाँ पे एक और फीस लगता है जो कि मिसलेनियस चार्ज कहलाता है, ये वन थाउजेंड रुपीज़ लगता है। यहाँ का ऑल इंडिया कट ऑफ रैंक देख लें तो यहाँ पे जनरल में जो लास्ट सिलेक्शन हुआ है sixteen thousand nine hundred twenty seven पे सिक्स ट्वेंटी थ्री मार्क्स, अगर यहाँ, और ये जो है वो राउंड फोर का है। उसके अलावा ओबीसी में twenty thousand five hundred ninety two पे सिलेक्शन हुआ, six fifteen marks round four में हुआ है। ई डब्ल्यू एस का twenty two thousand five hundred forty four six eleven marks पे राउंड फोर में हुआ है। एस सी का forty one thousand eight hundred seventy seven five eighty marks round one में हुआ है। एस टी में one lakh twenty two thousand six hundred forty one four eighty six marks और ये राउंड थ्री का लास्ट सिलेक्शन है। नेक्स्ट है जीएमसी पूर्णिया। आपको पता ही है कि टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री में ये न्यू कॉलेज लास्ट में ओपन हो गया था और यहाँ जो टोटल सीट है वो है वन ट्वेंटी सीट। और यहाँ पे फ़ीस स्ट्रक्चर देखेंगे तो फी जो टोटल फ़ीस जो है वो forty thousand eight hundred rupees लगेगा फाइव ईयर का, ठीक है। यहाँ पे अगर हम लोग all India cut off rank के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पे जनरल का twenty two thousand four ninety five rank है और सिक्स एलेवन मार्क्स, और ये जो है वो राउंड फोर में सिलेक्शन हुआ है लास्ट। ओबीसी का eighteen thousand one hundred six twenty marks और ये जो है वो राउंड थ्री का है। ई डब्ल्यू एस का eighteen thousand eight hundred eighty seven six twenty marks और ये है राउंड थ्री का। एस सी का one lakh nine thousand one hundred ten four ninety nine marks और ये राउंड थ्री का है। एस टी का one lakh twenty eight thousand six hundred thirty eight four eighty one marks और ये जो है वो राउंड टू में लास्ट सिलेक्शन हुआ है। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं जीएमसी बेतिया की। तो यहाँ पे सीट जो है वो वन ट्वेंटी है। फीस के बारे में बात कर लें तो एडमिशन फ़ीस जो लगा है वैसे तो ये टू थाउजेंड ट्वेंटी टू का ही है, तो आई होप ट्वेंटी थ्री में भी इतना ही लगा होगा। Sixteen thousand one hundred rupees लगा है एडमिशन के टाइम में, क्योंकि उसके बाद से चेंज नहीं हुआ है, ठीक है। उसके अलावा all India cut off rank अगर हम लोग देखते हैं तो जनरल का जो कट ऑफ रैंक रहा है fourteen thousand four hundred forty three six twenty nine marks, ये है राउंड थ्री का सिलेक्शन। ओबीसी का twenty two thousand four hundred fourteen six eleven marks, ये राउंड फोर का लास्ट सिलेक्शन। ई डब्ल्यू एस का twenty three thousand four hundred ninety five six hundred ten marks round four में मिला है। एससी में one lakh twenty four thousand eight hundred thirty one four eighty four marks round four का है। एस टी का one lakh seventeen thousand seven hundred twelve four ninety one marks और यह है राउंड टू में लास्ट सिलेक्शन। नेक्स्ट है आई जी I am S Patna. यहाँ पे जो टोटल सीट है वो है वन ट्वेंटी, ठीक है। ये सेमी गवर्नमेंट है, इस वजह से यहाँ का जो फीस अगर आप देखेंगे तो थोड़ा सा ज़्यादा हाई है। एडमिशन फ़ीस जो है वो जनरल, बीसी और ईबीसी कैटेगरी का टेन थाउजेंड रुपीज़ है, लेकिन रिजर्व कैटेगरी में जैसे कि एससी और एसटी है तो फाइव थाउजेंड यानी जस्ट हाफ लगता है एडमिशन फ़ीस। उसके अलावा यहाँ पे रजिस्ट्रेशन फ़ीस भी लगता है जो कि तीन कैटेगरीज का टेन थाउजेंड रुपीज़ है और एस सी एस टी का फाइव थाउजेंड रुपीज़ है। ट्यूशन फ़ीस सबके लिए सेम है, फिफ्टी थाउजेंड पर ईयर लगेगा।
उसके अलावा कॉशन मनी है टेन थाउजेंड रुपीज़ जो कि रिफंडेबल होता है। Hostel fees twenty thousand rupees और उसके अलावा miscellaneous charge ten thousand rupees. तो आप देख ही रहे हैं कि यहाँ का फ़ीस थोड़ा सा ज़्यादा हाई है। उसके अलावा और जो फ़ीस है वो है एग्ज़ाम चार्ज। जब भी एग्ज़ाम होगा तो आपको फोर थाउजेंड रुपीज़ देना पड़ेगा। अगर हम लोग यहाँ पे all India cut off rank के बारे में बात करें तो यहाँ पे जनरल का जो लास्ट सिलेक्शन हुआ है, इतना ज़्यादा फ़ीस रहने के बावजूद भी कॉलेज क्योंकि बहुत अच्छा है, इसी वजह से कट ऑफ भी थोड़ा ज़्यादा हाई जाता है। देख ही रहे हैं कि जनरल में four thousand eight hundred five पे सिलेक्शन हुआ, सिक्स सिक्सटी मार्क्स, और ये लास्ट सिलेक्शन है राउंड थ्री का। ओबीसी का five thousand nine hundred eighty eight, six fifty five marks round three का सिलेक्शन है। ई डब्ल्यू एस का nine thousand two hundred ninety nine, six forty two marks round four का है। एस सी का sixty one thousand three hundred five, six fifty three marks round three का है। एस सी का eighty four thousand thirty nine, five twenty six marks round three का है। नेक्स्ट है जननायक कर्पूरी ठाकुर Medical College माधेपुर। यहाँ पे टोटल सीट जो है वो वन हंड्रेड है। और यहाँ पे फ़ीस अगर हम लोग देखें तो फ़ीस अगेन एडमिशन फ़ीस जैसे दरभंगा Medical College का है ना, तो यहाँ पे भी सेम उसी तरह का फ़ीस आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे tuition fees nine thousand per year है। उसके अलावा hostel fees twelve thousand per year है। कॉशन मनी है टेन थाउजेंड जो कि रिफंडेबल है। अदर फीस में फाइव हंड्रेड है पर ईयर और अदर फीस जो कि वन टाइम के लिए है सेवेंटी वन हंड्रेड, ठीक है। और इलेक्ट्रिसिटी ट्वेल्व हंड्रेड पर ईयर है। यहाँ के अगर हम लोग कट ऑफ रैंक की बात करें, all India cut off rank की, तो यहाँ पे जनरल का जो कट ऑफ रैंक रहा है लास्ट फिफ्टीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड eleven पे सिलेक्शन हुआ सिक्स ट्वेंटी सेवन मार्क्स पे, और ये है राउंड टू का। ओबीसी का twenty thousand two hundred eighty three, six hundred ten marks, ये राउंड फोर का है। ई डब्ल्यू एस का seventeen thousand nine hundred sixteen, six twenty one marks round three का है। एस सी का one lakh nine thousand seven hundred eighty five, four ninety nine marks round three का है। एस टी का one lakh twenty three thousand five hundred fifty four, four eighty five marks, और ये राउंड टू का है। नेक्स्ट है Jawaharlal Nehru medical college Bhagalpur. Total seat देखेंगे तो यहाँ पे वन ट्वेंटी है। फीस अगर हम लोग देखेंगे तो यहाँ पे अगेन सेम फीस है, वैसे ही एडमिशन है या फिर ट्यूशन फीस। उसके अलावा हॉस्टल फीस है twelve thousand per year, caution money है टेन थाउजेंड। अदर फीस जो कि मैगजीन चार्ज लगता है per year five hundred rupees, other fees one time के लिए सेवेंटी वन हंड्रेड रुपीज़, और उसके अलावा इलेक्ट्रिसिटी फीस जो लगता है twelve hundred rupees per year लगता है। यहाँ पे अगर हम लोग all India cut off rank को डिस्कस करें तो यहाँ पे जनरल का जो लास्ट सिलेक्शन हुआ था thirteen thousand three hundred ninety two पे सिक्स थर्टी वन मार्क्स, और ये है राउंड थ्री का कट ऑफ रैंक। ओबीसी का नाइनटीन थाउजेंड फोर हंड्रेड फोर पे हुआ था सिक्स एटीन मार्क्स, राउंड फोर का है कट ऑफ। ईडब्ल्यूएस का nineteen thousand seven hundred ninety nine, six seventeen marks, ये राउंड फोर का है। एससी का ninety seven thousand three hundred fifty two, five twelve marks, ये राउंड थ्री का है। एसटी का one lakh eighteen thousand six hundred forty seven, four ninety marks, और ये है राउंड थ्री का। नेक्स्ट है Nalanda medical college Patna. Total seat यहाँ पे वन फिफ्टी है। फीस स्ट्रक्चर देखें तो यहाँ पे एडमिशन फीस थाउजेंड रुपीज़ लगता है, tuition fees nine thousand per year लगता है। उसके अलावा caution money ten thousand rupees लगता है, अदर फीस फाइव हंड्रेड रुपीज़ लगता है, और साथ ही साथ अदर फीस जो कि वन टाइम के लिए सेवेंटी वन हंड्रेड रुपीज़ लगता है। All India cut off rank यहाँ पे डिस्कस करें तो यहाँ पे जनरल का twelve thousand nine seven six thirty five marks round four का है। ओबीसी का thirteen thousand two fifty six thirty one marks round four में सिलेक्शन हुआ। ईडब्ल्यूएस का fifteen thousand one eighty one six twenty seven marks और ये भी राउंड फोर का है। एससी का nine two thousand seven seventy nine five seventeen marks round four का है। एसटी का one lakh fifty nine thousand six hundred fifty four fifty three marks और ये राउंड फोर का है। नेक्स्ट है Patna medical college Patna total seat यहाँ पर है टू हंड्रेड। फीस स्ट्रक्चर देखें तो यहाँ पर admission fees thousand rupees, tuition fees nine thousand per year, उसके अलावा caution money ten thousand rupees refundable है। अदर अदर फीस में फाइव हंड्रेड रुपीज़ पर ईयर लगता है और उसके अलावा अदर फीस जो कि वन टाइम है सेवेंटी वन हंड्रेड रुपीज़ लगता है। पटना Medical College का कट ऑफ रैंक देख लें तो जनरल का three thousand seven twenty two six sixty five marks से सिलेक्शन हुआ राउंड टू में। ओबीसी का five thousand seven sixty nine six fifty five marks round three में सिलेक्शन हुआ। ईडब्ल्यूएस का five thousand one hundred fifty six six fifty seven marks पे सिलेक्शन राउंड टू में हुआ है। एससी का thirty six thousand four hundred ninety three five eighty eight marks round one में हुआ है लास्ट सिलेक्शन। एसटी का seventy seven thousand forty four five thirty four marks round two में सिलेक्शन हुआ है। नेक्स्ट है एसकेएमसी मुजफ्फरपुर, यहाँ पर टोटल सीट जो है वो वन ट्वेंटी है और फीस स्ट्रक्चर देखें तो फीस स्ट्रक्चर अगेन सेम है, एडमिशन फ़ीस, ट्यूशन फ़ीस, उसके अलावा caution money ten thousand rupees और other fees five hundred per year, other fees for one time seventy one hundred. All India cut off rank यहाँ पर डिस्कस करें तो जनरल का eleven thousand two eighty five पे सिलेक्शन हुआ, six thirty six marks round three में हुआ है और ओबीसी का sixteen thousand three hundred thirty three six twenty four marks round four में सिलेक्शन हुआ। ईडब्ल्यूएस का twelve thousand three hundred seventy nine six thirty four marks round two में सिलेक्शन हुआ। एससी का one lakh twenty four thousand one hundred ten four eighty five marks और ये राउंड फोर का है। एसटी का one lakh twenty six thousand five hundred fifty six four eighty three marks और ये जो है राउंड थ्री का सिलेक्शन है last. This is all about the total government medical college in Bihar और यहाँ पे मैंने आपको बता दिया सीट्स के बारे में बता दिया, फ़ीस के बारे में बता दिया और कट ऑफ रैंक के बारे में बता दिया, उसका मार्क्स बता दिया मैंने आपको। आई होप ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाली है, स्पेशली जो न्यू एस्पिरेंट्स हैं जो नेक्स्ट ईयर एग्ज़ाम देने वाले हैं उनके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी। अगर ये हेल्पफुल लगे तो ज़रूर इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। मेरे चैनल पे इस तरह की वीडियोस आती रहेंगी और अगर आपको किसी और का भी चाहिए होगा तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching my video. Bye bye, अल्लाह हाफिज़ एंड टेक केयर।